नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार Jharkhand का number one YouTube channel live cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। Ram Chandra Purve, जी हां, बिहार के राजद प्रदेश अध्यक्ष Ram Chandra Purve मुलाकात करने के लिए रांची पहुंचे हैं। Lalu Prasad Yadav से मुलाकात करने के लिए वो रिम्स हॉस्पिटल पहुंचे हैं। आपको बता दें कि Ram Chandra Purve की मुलाकात काफी खास मानी जा रही है, क्योंकि जो तीन सदस्यीय टीम बनाई गई थी जो कि इस बारे में विचार कर रही थी और जांच कर रही थी कि आखिर महागठबंधन की हार, राजद की बड़ी हार बिहार में कैसे हो गई, तो उन तीन सदस्यीय टीम की Report लेकर के वो Lalu Prasad Yadav के पास पहुंचे हैं। अब Report के बारे में अगर बात करें तो Report में ये सामने आया है, जो तीन सदस्यीय टीम है उसने जो पहले तीन कारण निकाले हैं महागठबंधन की और राजद की करारी हार की बिहार में, वो ये है कि पहले कारण जो है वो स्वर्ण आरक्षण का विरोध करना राजद को काफी महंगा पड़ गया। राजद के कई बड़े नेता स्वर्ण आरक्षण का विरोध कर रहे थे। खुद Tejashwi Yadav अपनी सभाओं में कहा करते थे स्वर्ण आरक्षण के जरिए नरेंद्र मोदी सरकार चीट कर रही है जनता को, और इसके साथ ही साथ राज्यसभा में भी इसका विरोध मनोज झा की तरफ से किया गया था। यह पहला कारण जो है वो तीन सदस्यीय टीम के द्वारा निकाला गया। और दूसरा कारण ये बताया गया कि जो महागठबंधन के बड़े चेहरे थे जो शामिल हुए थे महागठबंधन में, लेकिन वो वोट को ट्रांसफर नहीं कर पाए, वोट कन्वर्ट नहीं हो पाया, इस वजह से चुनाव में उनको हार का सामना करना पड़ा। और आखिर में जो तीसरा कारण रहा वो कोऑर्डिनेशन की कमी, जो आपसी तालमेल की कमी रही और इसके साथ ही साथ जो निचली जातियां थीं उनसे कोऑर्डिनेशन की कमी रही। यही वजह रही कि बिहार में राजद औंधे मुंह गिर पड़ा। इसी Report को लेकर के Ram Chandra Purve Lalu Prasad Yadav के पास पहुंचे हैं और उनसे मुलाकात करने के बाद वो उनको बताएंगे कि किस तरह से हमें किन मुद्दों पर काम करने की ज़रूरत है। आपको बता दें कि Jharkhand में राजद को हार का मुंह देखना पड़ा और बिहार में भी हार का मुंह देखना पड़ा, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Jharkhand में इसी साल चुनाव होने हैं, विधानसभा का चुनाव, और कहीं ना कहीं बीजेपी आश्वस्त है, एनडीए आश्वस्त है कि इस बार विधानसभा का चुनाव भी जीता जाएगा। लेकिन उनको किस तरह से टैकल करना है, उनसे किस तरह से लड़ाई लड़नी है, विरोधियों को क्या मैसेज देना है, इसको लेकर के रणनीति तैयार करनी है। 2020 के विधानसभा चुनाव भी नज़दीक आ रहे हैं और उस विधानसभा चुनाव में भी ये कोशिश की जाएगी कि जिन मुद्दों को लेकर के हार मिली है उन मुद्दों पर पार्टी काम करे और जनता के बीच जाए उन मुद्दों को लेकर के। और जिस तरह की बातें सामने आई कि आरजेडी को हार का सामना करना पड़ा तो 2020 के विधानसभा चुनाव में मजबूती से जीते, जिस तरह से 2015 के विधानसभा चुनाव में राजद ने बड़ी जीत हासिल की थी बिहार में और काफ़ी सीटें उसको मिली थी। लेकिन इस बीच बड़ी खबर यह है कि आज जो शनिवार का दिन है, शनिवार के दिन तीन लोग उनसे मुलाकात कर सकते हैं। तीन लोगों में सुबोधकांत सहाय जो कि रांची हारे हुए नेता हैं, कांग्रेस के बड़े नेता हैं, संजय सेठ से वो हार गए बीजेपी के संजय सेठ से। उसके साथ ही साथ वैशाली से राजद के एमएलसी सुबोध कुमार भी उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंचे और अब Ram Chandra Purve पहुंचे। तो आज तीन लोग उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंचे। Ram Chandra Purve की मुलाकात सबसे अहम मानी जा रही है क्योंकि वो हार के कारणों के बारे में समीक्षा करेंगे Lalu Prasad Yadav से। आपको बता दें कि Lalu Prasad Yadav चारा घोटाला से जुड़े मामले में सजा याफ्ता हैं। रांची के रिम्स अस्पताल में वो इलाज करा रहे हैं और वो कई गंभीर बीमारियों से पीड़ित हैं। मुलाकात के बाद क्या कुछ सामने आता है देखने वाली बात होगी, इससे भी हम आपको अपडेट कराएंगे। फिलहाल आपको बता दें एक बार फिर से कि सुबोध कांत सहाय कांग्रेस नेता, राजद के एमएलसी सुबोध कुमार और बिहार प्रदेश अध्यक्ष राजद के Ram Chandra Purve मुलाकात करने के लिए Lalu Prasad Yadav से पहुंचे हैं। आप Live Cities साथ बने रहिए, आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको बिना देरी के सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के Live Cities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।